बिग बोस बारा का आखरी टास बीबी होटेल अब अपने सबसे इंप्रेस्टिंग मोड पर है इस दोरां आप ये देख चुके हैं कि घर में आक्टरस हिना खान और जूही परमार ने जहां कंटेस्टेंस को खूब मज़िदार टास दिये तो वही अब इनके बाद घर में ए अपिर ऐसा क्या हो गया कि गौहर पर भड़क जाते हैं श्रीसंद आईए पहले इसके बारे में आपको बताते हैं दरसल हिना की तरह गौहर भी कंटेस्टेंस को घर में एक एंटिटेनिंग टास देने पहुझी थी ये एपिसोड आज राद दिखाये जाएगा असल में कल शो के फ्रीकेप में ये दिखाये गया है कि गौहर ने पहले तो घर में आकर करनवीट के साथ जम कर मस्दी की फिर इसके बाद जब उन्होंने श्रीसंद को कोई टास दिया तो वो उल्टा उन पर ही बरस उठे दरसल गौहर ने श्रीसंद से कहा कि वो दिखाय को गिफ्ट में मिली शोयब की जाकेट और उनके निका के दुपटे को स्टोर रूम में रख दे बस फिर क्या इसी बात पर श्रीसंद गौहर पर भड़क जाते हैं और उन्हें खूप खरी-खोटी सुनाने लगते हैं आपको बताते हैं कि श्रीसंद की इस तरह की बत्तमिजी को देखकर गौहर भी काफी नाराज हो जाते हैं तो अब सवाल यह है कि क्या फिनाले से ठीक पहले श्रीसंद को गौहर के साथ इस तरह व्यवार करना भारी पड़ेगा क्या इससे श्रीसंद के फैंस की संख्या कम हो जाएगी दरसल ये सवाल इसलिए क्योंकि गौहर खान शो में एक महमान की हैसियत से गई है ऐसे में श्रीसंद पे जाने अंचाने घर आए महमान का अनादर ही किया है इसके अलावा श्रीसंद पर पहले भी महिलाओं के साथ गलत प्यावाद करने का आरोग भी लग चुका है ऐसे में उनका गौहर पर इस तरह बरसना उन्हें खिताब से दूर ले जा सकता है वैसे भी अगर आपको याद हो तो गौहर खान अपने सीजन की ऐसी कंटेस्टन रही है जो हमेशा सही और गलत में सही तरीके से फर्थ करती आए है ऐसे में गौहर खान का भी अच्छा खासा फैन बेस है और अप श्रीसंद की बत्तमीजी इसलिए उन पर भारी पढ़ सकी है साथी ये भी देखा गया है कि बिग बॉस में आपनी दिनों में बचे कंटेस्टन्स की गती विडियो पर ओडियन्स भी खासी नज़र रगती है कौन क्या कर रहा है कैसा परताफ कर रहा है लोग इस बात पर पैनी नज़र बनाए रखते हैं तो अब देखना होगा कि गौहर के साथ इस तरह मिस्ट बेहब करना कही श्रीसंद के फैंस कम ना कर दे तो अब श्रीसंद की इस हरकत का परिणाम क्या होगा ये आने वाला वक्त ही बताएगा मगर फिलहाल आप कमेंट सेक्शन में ही बताईए कि शो के आज के एपिसूद को देखने के लिए आप कितना एकसाइटेट हैं